हेलो दोस्तों, मैं राहुल, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel RK centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में जानने वाले हैं संविधान सभा का निर्माण एवं इसके कार्यों का उल्लेख करें कि संविधान सभा का जो है निर्माण किस प्रकार से होता है, ठीक है, और इसका कार्य का क्या मतलब इसका कार्य क्या क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे इसमें कि संविधान सभा है क्या। दोस्तों क्या जानेंगे कि संविधान सभा आखिर है क्या, इसका निर्माण किस प्रकार से होता है और इसका क्या क्या उल्लेख है। तो सबसे पहले अभी हम लोग जानेंगे संविधान सभा के बारे में, ठीक है। संविधान सभा देखिए हुआ क्या था, अगर नॉर्मली में संविधान सभा के बारे में जाने तो संविधान सभा का जो गठन हुआ था वो कब हुआ था, 6 दिसंबर 1946 ईस्वी को। और संविधान सभा का गठन इसलिए होता ना ताकि हमारा देश का जो शासन व्यवस्था हो वो सुचारू रूप से चला जा सके, चलाया जा सके, ठीक है, ताकि हमारा देश का अर्थव्यवस्था बना रहे, इसलिए संविधान सभा का निर्माण किया गया था, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा इसको डिटेल से जानते हैं, पढ़ते जाते हैं और डिटेल से समझते जाते हैं। इसमें जो ना आपको पूरा इजी लैंग्वेज में बताया गया, आप पढ़ के समझ जाइएगा इसमें क्या क्या बताया गया। सो देखिए, चलिए हम लोग देखते हैं इसका आंसर। देखिए आपका क्वेश्चन क्या रहेगा, संविधान सभा का निर्माण एवं इसके कार्यों का उल्लेख करें। अब देखिए संविधान सभा से आपका कोई भी क्वेश्चन आता है, कि, किसी भी तरह का क्वेश्चन आता है तो आपको घबराना नहीं है, आपको सेम आंसर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ ऊपर में लिखा हुआ संविधान सभा, तो पहले हम लोग जानेंगे संविधान सभा आखिर है क्या। पॉइंट पहला क्या बनाएंगे, संविधान सभा, या तो संविधान सभा का परिचय या तो भूमिका, ऐसा करके लिख सकते हैं। देखिए पॉइंट में बताया गया है संविधान सभा का गठन जो है 6 दिसंबर 1946 ईस्वी को भारतीय संविधान के निर्माण के लिए किया गया था। संविधान सभा का जो गठन है वो 6 दिसंबर को किया गया था 1946 ईस्वी को, ताकि यह भारतीय जो है ना, भारतीय संविधान का निर्माण किया जा सके और जिससे देश का जो है शासन व्यवस्था को नियंत्रित किया जा सके, इसलिए इसका निर्माण किया गया था। कब किया गया था? 6 दिसंबर 1946 को। ये एमसीक्यू में पूछा जा सकता है आपका, तो याद रखिएगा इसको। फिर अगला पॉइंट बताया गया है कि संविधान सभा, संविधान सभा का पहली मांग अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किया गया था। संविधान सभा का जो पहली मांग उठा था वो कब उठा था? अठारह सौ पंचानवे में उठा था, जिसके बाद जो है 1938 में इसकी स्थापना निर्णय लिया गया। अब उसके बाद क्या हुआ कि ये उठा कब था इसका मांग? अठारह सौ पंचानवे में ही उठा था, लेकिन उतना दिन इन लोगों को छोड़ दिया, ठीक है। और 1938 ईस्वी में इसके स्थापना का निर्णय लिया गया कि इसका स्थापना कब किया जाएगा, 1938 ईस्वी में किया जाएगा। जिसके बाद 6 दिसंबर 1946 में इसका गठन हुआ। इसके बाद क्या हुआ कि 6 दिसंबर 1946 ईस्वी को क्या हुआ, किसका गठन हुआ, किसका, भारतीय संविधान सभा का, संविधान सभा का गठन हुआ। और 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से अपना कार्य आरंभ कर दिया। और ये जो था भारत संविधान सभा जो था 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से अपना काम प्रारंभ कर दिया, ठीक है। जिसमें से कितने सदस्य थे, 299 सदस्य थे, जिसका चुनाव किसके द्वारा किया जाता था, जिसका चयन जो है ना चुनाव द्वारा किया जाता, चुनाव करवा के इसका चयन करवाया जाता था।
जिसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष थे। कौन, किसके? संविधान सभा के। देखिए अगला पॉइंट में बताया गया आपको कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तीन सौ नवासी थी। मतलब संविधान सभा से जो पहले जब बना था, मतलब संविधान सभा जब नहीं बना था, इसके सदस्यों की संख्या कितनी थी? तीन सौ नवासी थी। भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद यह संख्या घटकर दो सौ निन्यानवे रह गई। और हुआ क्या, जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हो गया तो बाद में जो संख्या है वो घट करके कितना रह गया, बस दो सौ निन्यानवे ही रह गया। दो सौ निन्यानवे सदस्यों में से दो सौ उनतीस का चयन चुनाव द्वारा तथा सत्तर सदस्यों का सत्तर सदस्यों को दो सौ निन्यानवे सदस्यों द्वारा चुना गया था। अब बताया गया है कि इसमें दो सौ निन्यानवे सदस्य थे, ठीक है, जिसमें से दो सौ उनतीस का चयन जो था ना वो चुनाव द्वारा किया गया था और सत्तर सदस्यों का चुनाव जो है वो दो सौ निन्यानवे जो सदस्य थे उसमें उसके द्वारा ये सत्तर सदस्य चुने गए थे, जिसमें पंद्रह महिलाएं भी शामिल थी, जिसमें से पंद्रह, पंद्रह कौन थी, महिलाएं भी शामिल थी, ठीक है। इसके देखिए इसके अगले बात बताया गया अगले बार कि इसमें तो, इसमें तो पंद्रह महिलाएं शामिल थी और उसके बाद बताया गया दो सौ निन्यानवे सदस्यों ने मिलकर दो वर्ष ग्यारह महीना और अठारह दिन और एक सौ छियासठ बैठकों के बाद हमारा संविधान तैयार किया। और हुआ क्या, हमारा संविधान तैयार कब हुआ, कितना दिनों में हुआ और कितने लोगों ने किया, तो दो सौ निन्यानवे सदस्यों ने मिल करके दो वर्ष दो साल ग्यारह महीना और अठारह दिन में एक सौ छियासठ बैठकों के साथ हमारा संविधान को क्या किया था, तैयार किया था। यानी कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को, जिसके दो महीने बाद 26 जनवरी 1950 को इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया था। मतलब बताया गया था कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हमारा संविधान जो था बन के तैयार हो गया था, लेकिन जिसके दो महीने के बाद, दो महीने के बाद क्या हुआ था कि 26 जनवरी 1950 ईस्वी को उसको क्या किया गया, लागू किया गया था। इसी के साथ कार्य पूर्ण होने के बाद 24 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान पर संविधान सभा के सभी सदस्यों ने हस्ताक्षर किए। जिसके बाद क्या हुआ कि 24 जनवरी 1950 ईस्वी को भारतीय संविधान पर संविधान सभा के जितने भी सदस्य थे वो क्या किए, अपना सिग्नेचर किए, हस्ताक्षर किए। जिसके साथ ही कार्य की समाप्ति पर संविधान सभा को भी 24 जनवरी 1950 को भंग कर दिया गया। जिसके बाद जिसका कार्य करने के बाद आपका जैसे संविधान बन गया, ठीक है, जिसका कार्य होने के बाद संविधान सभा को 24 जनवरी 1950 ईस्वी को भंग कर दिया गया, मतलब इसको खत्म कर दिया गया। तो यह आपका था परिचय किसके बारे में, संविधान सभा के बारे में। अब हम लोग जानेंगे इसका कार्य प्रणाली, किस कैसे ये कार्य करता है, किस व्यवस्था पे ये कार्य करता है, कौन, संविधान सभा।
तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग जानते हैं भारतीय संविधान सभा के कार्य प्रणाली, किसका क्या क्या कार्य प्रणाली होता है। देखिए, इसमें बताया गया है कि संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। संविधान सभा का पहली बैठक कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, जिसमें क्या किया था, मुस्लिम लीग के जो, मुस्लिम लीग के जो लोग थे, ठीक है, इन लोगों ने इस बैठक का बहिष्कार किया और उसमें बैठक का बहिष्कार करके वो लोग सीधा बोले थे कि हम लोगों को क्या चाहिए, अलग राष्ट्र चाहिए और वो भी पाकिस्तान चाहिए। तो वही इसमें बताया गया कि मुस्लिम लीग ने बैठक का बहिष्कार किया और अलग पाकिस्तान की मांग पर बल दिया। ये बैठक में केवल 211 सदस्यों ने भाग लिया, क्योंकि वो तो जो जो पाकिस्तान के थे उसमें तो भाग लिया नहीं था उन लोगों ने। फ्रांस की तरह इस सभा के सबसे वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। मतलब बताया गया कि आपका जो फ्रांस था, फ्रांस के तरह इस सभा में सबसे वरिष्ठ सदस्य जो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। उसके बाद में जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो है ना संविधान सभा के अध्यक्ष चुना गया था। और उसके बाद उसी प्रकार doctor A H C Mukherjee जो थे आपके और वी टी कृष्णा कृष्णमाचारी जो थे संविधान सभा के उपाध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, मतलब चुने गए थे, ठीक है, ये आपको बता दिया गया, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग जानते हैं कि इसमें क्या-क्या आपका विशेषता था और क्या-क्या इसका कार्य प्रणाली था। देखिए, उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को पंडित पंडित नेहरू ने सभा में ऐतिहासिक उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया, ठीक है। इसमें संवैधानिक संरचना के ढांचे एवं दार्शनिक दर्शन की झलक थी। मतलब हुआ क्या कि ये जो प्रस्ताव था वो 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लागू किया गया और उसमें बताया गया, ठीक है, जो कौन थे, भारत के प्रधानमंत्री बन चुके थे। जिसमें से कुछ मुख्य बातें कही गई थी जो आपका निम्नलिखित है, नीचे दिया गया, ठीक है। देखिए इसमें क्या कहा गया था, इसमें कहा गया था कि पहला पॉइंट बना, पहला पॉइंट में आपको बताया जाएगा कि यह संविधान सभा भारत को एक स्वतंत्र संप्रभुत्व गणराज्य घोषित करती है। मतलब यह जो संविधान सभा है भारत को क्या करता है, एक स्वतंत्र राज, राष्ट्र बनाता है, ठीक है। उसके साथ साथ संप्रभुत्व बनाता है, गणराज्य बनाता है। गणराज्य का कहने का मतलब क्या है, गणतंत्र, ये किसी के शोषण के विरुद्ध कार्य नहीं करेगा, ये किसी के अंदर नहीं है। तथा अपने भविष्य के प्रशासन को चलाने के लिए एक संविधान का निर्माण की घोषणा भी करती है और उसके साथ साथ अपने भविष्य के प्रशासन को चलाने के लिए एक संविधान के निर्माण का भी घोषणा करती है कि आप क्या कर सकते हैं, संविधान का निर्माण कर सकते हैं। फिर पॉइंट नंबर टू में आपको बताया गया कि ब्रिटिश भारत ने, ब्रिटिश भारत में शामिल सभी क्षेत्र, भारतीय राज्यों में शामिल सभी क्षेत्र तथा भारत के बाहर के इस प्रकार के सभी क्षेत्र वे अन्य क्षेत्र जो इसमें शामिल होना चाहेंगे भारतीय संघ का हिस्सा होंगे। मतलब बताया गया था कि ब्रिटिश भारत में बताया गया था कि जितने भी भारत के राज्य हैं, ठीक है, और जो अलग हैं, ठीक है, अगर वो चाहते हैं कि भारतीय संघ में सम्मिलित हो जाए तो वो आराम से सम्मिलित हो सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
फिर तीसरा बताया गया था आपको कि संप्रभुत्व स्वतंत्र भारत की सभी शक्तियाँ एवं प्राधिकार इसके अभिन्न अंग तथा सरकार के अंग सभी का स्रोत भारत की जनता होगी। मतलब बताया गया है कि संप्रभुत्व भारत मतलब स्वतंत्र भारत की सभी शक्तियाँ एवं इसका जो अधिकार है, सरकार का अंग है, ठीक है, इसमें से कौन लोग होंगे? तो भारत के ही जनता होगी, इसमें से भारत की जनता ही होगी, ठीक है, यहाँ पे दूसरे देश के लोग नहीं आ सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर हम बोलेंगे कि भारत का प्रधानमंत्री चुना जाए, ठीक है, तो ऐसा थोड़ी है कि वो ब्रिटिश का ब्रिटिश का आ जाएगा और वहाँ पे आकर भारत का प्रधानमंत्री बन जाएगा, ऐसा नहीं है। तो यही बताया गया है कि यहाँ का जो भी आपका स्वतंत्रता का जो भी अंग होगा, जहाँ जो भी इसका अधिकार होगा, ठीक है, और जो भी सरकार का अंग होगा, वो किसको चुना जाएगा? भारत के लोगों को ही चुना जाएगा। फिर पॉइंट नंबर फोर में आपको बताया गया कि भारत के सभी लोगों के लिए न्याय, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक स्वतंत्रता एवं सुरक्षा, अवसर की समता, विधि के समक्ष समता, विचार एवं अभिव्यक्ति, विश्वास, भ्रमण, संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता तथा लोक न्यायिकता की स्थापना सुनिश्चित की जाएगी। अब बताया गया था कि इसके अनुसार जो है ना, भारत के सभी लोगों के लिए समान न्याय, मतलब न्याय व्यवस्था उन लोग के लिए समान रहेगा, सामाजिक, आर्थिक और हर तरह का सुरक्षा और स्वतंत्रता उन लोग को दिया जाएगा, ताकि वो लोग क्या कर सके, अपने अपने इच्छा अनुसार से अपना विकास कर सके। फिर देखिए आपको पॉइंट नंबर फाइव में बताया गया है कि अल्पसंख्यक के जो अल्पसंख्यक लोग हैं, ठीक है, जैसे पिछड़े जाति के जो लोग हैं, तो वो बताया गया अल्पसंख्यक पिछड़े वर्ग तथा जनजातीय क्षेत्रों के लोगों को पर्याप्त सुरक्षा प्रदान की जाएगी। मतलब जो भी अल्पसंख्यक है, जैसे मान लीजिए मुस्लिम समुदाय हमारे क्षेत्र में अल्पसंख्यक है, ठीक है, तो उसको भी जो है ना सुरक्षा प्रदान किया जाएगा, पर्याप्त सुरक्षा, जो भी उसको सुरक्षा चाहिए उसको वो दिया जाएगा, उसको संभाल करके रखा जाएगा ताकि उसका अस्तित्व जो है यहाँ से खत्म ना हो जाए, ठीक है। अब देखिए पॉइंट नंबर सिक्स में आपको बताया गया कि संघ की एकता को बनाए रखा जाएगा, मतलब हमारे यहाँ पे जो संघ बनाए जाएँगे उस उसमें एकता बनाए रखा जाएगा, ऐसा नहीं कि उसको तोड़ दिया जाएगा। जैसे हिंदू मुस्लिम एक है तो हिंदू मुस्लिम के साथ हर एक चीज़ को एक बना करके रखा जाएगा, उसको तोड़ा नहीं जाएगा। इसके भू क्षेत्र, समुद्र, वायु क्षेत्र को सभी देशों के न्याय एवं विधि के अनुरूप सुरक्षा प्रदान किया जाएगा। अब बताया जा, बताया गया है कि यहाँ के जितने भी क्षेत्र हैं, भू क्षेत्र हो गया, समुद्र हो गया, वायु हो गया, सभ्य देश है, इसका जितना भी न्याय है, जितना भी विधि है, सबको क्या रखा जाएगा, सुरक्षा, सुरक्षित रखा जाएगा, सुरक्षा प्रदान किया जाएगा वो सबको, ठीक है। अब इसी के अगला पॉइंट आपको बता दिया गया कि इस प्राचीन भूमि को विश्व में उसका अधिकार एवं उचित स्थान दिलाया जाएगा। और ये जो प्राचीन भूमि है भारत आपका, ठीक है, विश्व में इसका जो है ना, इसको अपना अधिकार और उचित उचित जो स्थान है वो दिलाया जाएगा, ठीक है। तथा विश्व शांति एवं मानव कल्याण को बढ़ावा देने के लिए निमित्त उसके योगदान को सुरक्षित किया जाएगा। और ये बताया गया है कि यहाँ पे जो है ना, मानव के शांति के लिए यहाँ के लोगों के शांति के लिए हर वो कदम उठाया जाएगा जो जिससे यहाँ की जनता शांत रह सके और अपना उन्नति कर सके। ठीक है, तो ये उसके कार्य थे। देखिए यहाँ तक हम लोग जान गए इसका विशेष कार्य क्या था। ठीक है, अब थोड़ा सा इसका कुछ अन्य कार्य भी था। जैसे मान लीजिए आप घर में रहते हैं, ठीक है, आपका कुछ प्रभुत्व काम है कि आपको नौकरी करना है तो आपको ये काम फिक्स बता दिया गया कि आपको ये काम करना है तो करना है, लेकिन आप घर में हैं तो आपको अनेक दूसरे कार्य भी तो करने पड़ेंगे। तो वैसे यहाँ पे बताया गया है कि इसका कुछ अन्य कार्य भी था। वो अन्य कार्य क्या है आपका, तो देखिए बताया गया है कि संविधान के निर्माण और आम कानूनों को लागू करने के अलावा संविधान सभा ने निम्न कार्य भी किए हैं। मतलब संविधान के निर्माण के अलावा, आम कानूनों को लागू करने के अलावा संविधान सभा ने कुछ और भी कार्य किए। तो वो क्या है, इसमें पहला आपका है कि इसने मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता को सत्यापन किया है। इसने क्या किया था, मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का क्या किया था, सत्यापन किया था। कौन किया था, संविधान सभा किया था। ठीक है, फिर दूसरा में आपका, आपका कि इसने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था। इसने 22 जुलाई, हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है ये इसको कब अपनाया गया, तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हमारा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था। ठीक है, ये किसके द्वारा, संविधान सभा के द्वारा। फिर तीसरा में है कि इसने 24 जनवरी 1950 ईस्वी को राष्ट्रीय गान को अपनाया। इसने क्या किया, 24 जनवरी 1950 ईस्वी को राष्ट्रीय गान को अपनाया था। किसने, संविधान सभा ने। फिर आगे बताया गया कि इसने 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत को अपनाया था। उसके बाद जो है 24 जनवरी 1950 ईस्वी को ये राष्ट्रीय गीत को अपनाया था। फिर पांचवा में बताया गया है कि इसने 24 जनवरी 1950 ईस्वी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। इसके अंतर्गत क्या हुआ कि 24 जनवरी 1950 ईस्वी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में चुना गया था। फिर आगे बताया गया कि दो साल ग्यारह महीना और अठारह दिनों में संविधान सभा की कुल बैठ कुल ग्यारह बैठक हुई। बताया गया है कि दो साल छः महीना और अठारह दिन में संविधान सभा के कुल ग्यारह बैठकें हुई थी। संविधान निर्माताओं ने लगभग साठ देशों के संविधानों का अवलोकन किया था। मतलब संविधान जो निर्माण कर रहे थे उसने साठ देशों का संविधान सभा को उठाया था, ठीक है, और उसका अवलोकन किया था, उसके अनुसार से भारतीय संविधान को बनाया गया और इसके प्रारूप पर 144 दिनों तक विचार हुआ था और इनके बातों पर जो था उन, उनका जो संविधान था उन, उनके संविधान पर 114 दिन विचार किया गया कि इसमें से क्या-क्या लेना चाहिए और क्या-क्या नहीं लेना चाहिए। संविधान के निर्माण पर कुल चौंसठ लाख रुपया खर्च आया था और संविधान के निर्माण में कुल कितना खर्चा हुआ था, चौंसठ लाख का खर्चा आया था।
और चौंसठ लाख के खर्चा आने के बाद क्या हुआ कि 24 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। और क्या हुआ कि 24 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान सभा का अंतिम बैठक हुआ था। इसके बाद सभा ने 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए आम चुनाव के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत की अंतरिम संसद के रूप में कार्य किया। और इसके बाद जो था, जो सभा था इसका संविधान सभा, ये क्या हुआ, 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को जब ये लागू हो गया संविधान सभा, संविधान लागू हो गया, तो उसके बाद क्या किया, इक्यावन से बावन में हुए आम चुनाव के बाद नई संसद के निर्माण तक ये कार्य किया था। उसके बाद इसका कार्य खत्म हो गया था। तो यहाँ तक हम लोग जान गए कि भारतीय संविधान सभा के क्या क्या कैसे निर्माण हुआ और इसका क्या क्या कार्य हुए। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को बढ़िया समझ में आया होगा और बढ़िया से समझ में आया होगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस पर आपको सारा तैयारी करवाया जाएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।